sankalpparivar में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत। चलिए आज की श्रृंखला से हम लोग जुड़ने का प्रयास करते हैं। आज की श्रृंखला का पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे दिया गया है। गुरुदेव शब्द में समास है, बताइए भाई कौन सा समास हो जाएगा? अव्ययीभाव, तत्पुरुष, बहुव्रीहि, कर्मधारय। तो इस क्वेश्चन का राइट ऑप्शन होगा आपका कर्मधारय। अगले क्वेश्चन से मिलते हैं। बारह सिंगा शब्द में समास है, बताइए सभी लोग क्या हो जाएगा? बहुव्रीहि, कर्मधारय, द्वंद्व, अव्ययीभाव। सभी लोग बताइए जल्दी से कमेंट बॉक्स में क्या हो जाएगा। और इस क्वेश्चन का राइट ऑप्शन होगा बहुव्रीहि। आज की श्रृंखला आपकी प्रॉपर समास पर रखी गई है। बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चन जो आपके एग्जामों में आए हुए क्वेश्चन हैं, उन्हीं क्वेश्चनों से श्रृंखला बनाई गई है। आइए मिलते हैं अगले क्वेश्चन से। कर्मधारय समास का उदाहरण है, बताइए क्या हो जाएगा? गगनचुंबी, पाठशाला, श्वेतपत्र, नीलकंठ। बताइए सभी लोग क्या हो जाएगा। और इस क्वेश्चन का जो सही ऑप्शन होगा वो होगा श्वेतपत्र। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस समास में दोनों पद प्रधान होते हैं? बताइए, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, महत्वपूर्ण है। बहुव्रीहि, तत्पुरुष, द्वंद्व, द्विगु। तो इस क्वेश्चन का सही जो ऑप्शन होगा वो होगा द्वंद्व समास। आइए मिलते हैं अगले क्वेश्चन से। किस समास में प्रथम पद संख्यावाची तथा अंतिम पद sangya हो वह कहलाता है? द्वंद्व, तत्पुरुष, द्विगु, अव्ययीभाव। बहुत सरल क्वेश्चन है, पूरा भरोसा है आप सब लोग इसका आंसर बिल्कुल सही बताएंगे। और आप सबके द्वारा बताया जाने वाला आंसर द्विगु समास यानी बिल्कुल सही ऑप्शन है। ठीक है, ऑप्शन नंबर सी आपका बिल्कुल सही है। आइए मिलते हैं अगले क्वेश्चन से। जिसमें कोई पद प्रधान नहीं होता है तथा अन्य पद प्रधान होता है वहाँ होता है, बताइए भाई कौन सा समास होता है? कर्मधारय, अव्ययीभाव, तत्पुरुष, बहुव्रीहि। तो इस क्वेश्चन का राइट ऑप्शन होता बहुव्रीहि समास। अगला क्वेश्चन, पंचवटी शब्द में समास होगा, बताइए भाई पंचवटी में कौन सा समास होगा? मिलिएगा इसके आंसर से और आपका द्विगु समास होगा। वेरी गुड, बहुत अच्छा प्रयास। आइए मिलते हैं अगले क्वेश्चन से। निम्नलिखित शब्दों में से कौन सा शब्द बहुव्रीहि समास का उदाहरण है? बताइए। शूलपाणि, यथाक्रम, हंसमुख, हथकड़ी। बताइए सभी लोग क्या हो जाएगा? आप सबने अपना आंसर गैस कर लिया होगा और इस क्वेश्चन का आंसर होगा शूलपाणि। आइए मिलते हैं अपने अगले क्वेश्चन से। इनमें से कौन सा शब्द द्विगु समास है? भुजदंड, माखन चोर, भला बुरा, चतुर्भुज। बताइए भाई क्या हो जाएगा? तो आप सभी लोग जानते हैं क्वेश्चन का जो सही ऑप्शन होगा चतुर्भुज। बहुत अच्छा प्रयास।
अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रतिदिन शब्द में समास होगा। बताइए सभी लोग, प्रतिदिन में कौन सा समास होगा? द्विगु समास, कर्मधारय, तत्पुरुष, अव्ययीभाव। तो इस क्वेश्चन का जो सही ऑप्शन है अव्ययीभाव। बहुत अच्छा प्रयास। अगला क्वेश्चन, जिसमें पहला पद विशेषण हो और दूसरा शब्द विशेष हो तो उसे कौन सा समास कहेंगे? बताइए सभी लोग कौन सा समास कहेंगे? द्विगु समास, कर्मधारय, द्वंद्व, तत्पुरुष। तो इस क्वेश्चन का जो सही ऑप्शन होगा कर्मधारय। अगला क्वेश्चन, जिस समास में दूसरा शब्द प्रधान रहता है उसे कहते हैं। बताइए अव्ययीभाव, तत्पुरुष, द्वंद्व और बहुव्रीहि। बताइए सभी लोग क्या कहते हैं? तो उस क्वेश्चन, इस क्वेश्चन का जो सही ऑप्शन होगा वो होगा तत्पुरुष समास। नेक्स्ट क्वेश्चन, जिस समास के दोनों ही पद प्रधान हों उसे कहते हैं। बताइए भाई उसे क्या कहते हैं? तो इस क्वेश्चन का जो सही ऑप्शन होगा वो होगा द्वंद्व समास। बहुत अच्छा प्रयास आपके द्वारा किया जा रहा है। बहुत महत्वपूर्ण प्रश्नों की ये सीरीज है, श्रृंखला है। सभी लोग ध्यान से जुड़िएगा और अच्छे से तैयारी करिएगा। आइए मिलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन से। जिस समास में पहले या बाद का कोई भी पद प्रधान नहीं होता है उसे कहते हैं। बताइए भाई कोई पद प्रधान नहीं होता है उसे क्या कहते हैं? तो मिलते हैं इसके आंसर से बहुव्रीहि समास। आइए अगले क्वेश्चन से मिलें और आपका अगला क्वेश्चन होगा, शोकाकुल में समास है। बताइए भाई शोकाकुल में कौन सा समास होगा? तत्पुरुष, कर्मधारय और बहुव्रीहि, अव्ययीभाव। तो क्वेश्चन का जो राइट ऑप्शन होगा तत्पुरुष। नेक्स्ट क्वेश्चन, अकाल पीड़ित में समास है। बताइए अकाल पीड़ित में कौन सा समास होगा? कर्मधारय, द्वंद्व, तत्पुरुष, बहुव्रीहि। बताइए सभी लोग क्या हो जाएगा? तो इस क्वेश्चन का राइट ऑप्शन होगा तत्पुरुष। मिलते हैं अगले क्वेश्चन से। सिंह द्वार शब्द में समास है। बताइए सभी लोग इस शब्द में कौन सा समास हो जाएगा? चार आपको विकल्प दिए गए हैं, तत्पुरुष, अव्ययीभाव, कर्मधारय या इनमें से कोई नहीं। तो इस क्वेश्चन का सही ऑप्शन होगा तत्पुरुष। मिलते हैं अगले क्वेश्चन से। यथोचित, यथोचित बहुत अच्छा शब्द है, कई बार एग्जाम में आया है। बताइए इस शब्द में कौन सा समास होगा? कर्मधारय, बहुव्रीहि, तत्पुरुष या अव्ययीभाव। बताइए सभी लोग क्या हो जाएगा? तो इस क्वेश्चन का जो राइट ऑप्शन होगा अव्ययीभाव। आइए मिलते हैं अपने अगले क्वेश्चन से। नरभक्षी शब्द में बताइए कौन सा समास होगा? बहुत अच्छा शब्द ये भी है, कई बार ये भी एग्जाम में आया है, आपके लिए बड़ा महत्वपूर्ण है। बताइए बहुव्रीहि, तत्पुरुष, कर्मधारय या द्विगु।
तो क्वेश्चन का राइट ऑप्शन होगा तत्पुरुष। आइए मिलते हैं अगले क्वेश्चन से। नीलांबर, अरे बहुत अच्छा शब्द है, मज़ेदार शब्द है, आप लोगों ने देखा होगा और पूरा भरोसा है इस शब्द में सभी लोग जानते होंगे कौन सा समास है। तत्पुरुष, कर्मधारय, बहुव्रीहि या द्विगु। तो इस क्वेश्चन का जो राइट ऑप्शन होगा बहुव्रीहि यानी सी ऑप्शन। आइए मिलते हैं अगले क्वेश्चन से। धनंजय में समास है, बताइए धनंजय शब्द में कौन सा समास है? द्वंद्व, कर्मधारय, बहुव्रीहि, अव्ययीभाव। बताइए सभी लोग कौन सा समास हो जाएगा? तो क्वेश्चन का राइट ऑप्शन होगा बहुव्रीहि। बहुत अच्छा प्रयास आप सबके द्वारा किया जा रहा है। और मिलते हैं पहले <clears throat> अगले क्वेश्चन से। मनमाना में कौन सा समास है? बताइए इसमें कौन सा समास हो जाएगा? अव्ययीभाव, कर्मधारय, तत्पुरुष, बहुव्रीहि। बताइए सभी लोग। तो इस क्वेश्चन का भी राइट ऑप्शन होगा तत्पुरुष। आइए मिलते हैं अगले क्वेश्चन से। जय पराजय में कौन सा समास है? बताइए सभी लोग जय पराजय में कौन सा समास होगा? अव्ययीभाव, बहुव्रीहि, द्वंद्व, द्विगु। तो क्वेश्चन का राइट ऑप्शन होगा द्वंद्व समास। आइए मिलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन से। लंबोदर उदाहरण है, बताइए किस समास का उदाहरण है? बहुव्रीहि, द्वंद्व, द्विगु, कर्मधारय। बहुत अच्छा शब्द है और मुझे पूरा भरोसा है आप सब लोगों का आंसर बिल्कुल सही आएगा। ये आपके लिए महत्वपूर्ण विषय है। आइए मिलते हैं इसके आंसर से। बहुव्रीहि समास, बहुत अच्छा प्रयास किया जा रहा है आप सबके द्वारा। आइए मिलते हैं अगले क्वेश्चन से। पंचवटी शब्द में कौन सा समास है? क्या मज़ेदार शब्द है। पंचवटी शब्द में कौन सा समास है? कर्मधारय, द्विगु, अव्ययीभाव, तत्पुरुष। बताइए सभी लोग कौन सा समास हो जाएगा? तो क्वेश्चन का जो राइट ऑप्शन होगा द्विगु समास। आइए मिलते हैं अगले क्वेश्चन से। निम्नलिखित में द्वंद्व समास बताइए। अब ये तो बहुत सरल है और ये कुछ समास आपके बहुत सरल हैं, द्वंद्व है, द्विगु है, इनकी पहचान करना बहुत आसान है। पूरा भरोसा इसकी पहचान आपने कर ली होगी। और इस क्वेश्चन का जो राइट ऑप्शन जाएगा ऑप्शन नंबर डी, पाप पुण्य। अगला क्वेश्चन, यथारुचि में समास है, बताइए भाई क्या कौन सा समास हो जाएगा? तत्पुरुष, बहुव्रीहि, अव्ययीभाव या द्वंद्व। बताइए सभी लोग। तो क्वेश्चन का जो सही ऑप्शन होगा अव्ययीभाव। अगला क्वेश्चन, समास का शाब्दिक अर्थ होता है, बताइए भाई समास शब्द का शाब्दिक अर्थ क्या होता है? संक्षेप, विस्तार, विग्रह, नवीन अर्थ। बताइए सभी लोग। तो क्वेश्चन का जो सही ऑप्शन होगा वो होगा संक्षेप। आइए मिलते हैं अगले क्वेश्चन से। उपकुल में कौन सा समास है? बताओ सभी लोग कौन सा समास हो जाएगा। जल्दी से आंसर बताया करिएगा कमेंट बॉक्स में। और इस क्वेश्चन का जो सही ऑप्शन होगा अव्ययीभाव।
मिलते हैं अगले क्वेश्चन से। चंद्रशेखर शब्द में समास है, बताइए। तत्पुरुष, द्विगु, बहुव्रीहि, कर्मधारय। बताइए कौन सा समास हो जाएगा? तो मिलते हैं इसके आंसर से, बहुव्रीहि समास हो जाएगा। बहुत अच्छा प्रयास किया जा रहा है आप सबके द्वारा, बहुत अच्छे से। आइए मिलते हैं अपने अगले क्वेश्चन से। निम्नलिखित में से द्विगु समास का उदाहरण बताइए। बहुत अच्छा क्वेश्चन, ये भी मज़ेदार क्वेश्चन है, पूरा भरोसा है आप इसका भी आंसर बिल्कुल सही बताएंगे। और इस क्वेश्चन का जो राइट ऑप्शन होगा तिरंगा। आइए मिलते हैं अगले क्वेश्चन से। रसोई घर में कौन सा समास है? तत्पुरुष, बहुव्रीहि, द्वंद्व, अव्ययीभाव। बताइए भाई रसोई घर में कौन सा समास हो जाएगा? तो इस क्वेश्चन का जो सही ऑप्शन होगा तत्पुरुष। आइए मिलते हैं अपने अगले क्वेश्चन से। नील गाय में कौन सा समास है? बताइए सभी लोग कौन सा समास हो जाएगा? तत्पुरुष, अव्ययीभाव, कर्मधारय या द्विगु। सभी लोग बताया करिएगा। आइए मिलते हैं इसके आंसर से, और वो होगा ऑप्शन नंबर सी कर्मधारय। आइए मिलते हैं अपने अगले क्वेश्चन से। जब दो शब्द समास बनाकर तीसरे शब्द का विशेषण बन जाए तो उसे क्या कहते हैं? बहुत अच्छा पॉइंट है ये, आप सभी लोग याद रखिएगा, बहुत मज़ेदार है। आइए मिलते हैं इसके आंसर से, उसे हम लोग कहते हैं बहुव्रीहि समास। क्या कहते हैं? बहुव्रीहि। नेक्स्ट क्वेश्चन से मिलते हैं। बहुव्रीहि समास का उदाहरण है, बताइए। पंचवटी, करोड़पति, चतुर्भुज या चरण कमल। अभी हम लोग जस्ट इसका डेफिनेशन पढ़ चुके हैं, तो पूरा भरोसा है इसका एग्जाम्पल भी आप लोग समझ गए होंगे। क्या हो जाएगा? चतुर्भुज। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन, किस समास में पहला पद संख्यावाचक होता है? अव्ययीभाव, द्विगु, द्वंद्व या कर्मधारय। बहुत अच्छा प्रयास किया जा रहा है, मुझे पूरा भरोसा है कि आप सब इसका भी आंसर बिल्कुल सही बताएंगे। ये तो एक सरल क्वेश्चन की तरह माना जाएगा। संख्यावाचक एक ही समास होता है आपका द्विगु समास। देखिएगा इस क्वेश्चन का भी आपका सही ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी यानी द्विगु समास। आइए मिलते हैं अपने अगले क्वेश्चन से। यथाशक्ति में कौन सा समास है? बताइए सभी लोग कौन सा समास है? कर्मधारय, तत्पुरुष, द्वंद्व, अव्ययीभाव। तो इस क्वेश्चन का जो सही ऑप्शन होगा अव्ययीभाव। आइए मिलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन से। अजात शत्रु में समास है, बताओ सभी लोग अजात शत्रु में कौन सा समास हो जाएगा? तत्पुरुष, द्वंद्व, कर्मधारय, बहुव्रीहि। तो इस क्वेश्चन का भी जो सही ऑप्शन जाएगा बहुव्रीहि। आइए मिलते हैं अपने अगले क्वेश्चन से। गंगा जल शब्द में समास का भेद बताइए, यानी इसमें कौन सा समास होगा? तत्पुरुष, द्वंद्व, अव्ययीभाव, कर्मधारय। चलिए बताइए सभी लोग, और इस क्वेश्चन का जो सही ऑप्शन होगा तत्पुरुष। आइए मिलते हैं अगले क्वेश्चन से। भरपेट, बताइए भरपेट शब्द में कौन सा समास होगा? अव्ययीभाव, द्वंद्व, तत्पुरुष, बहुव्रीहि। सभी लोग बताया करिएगा जल्दी से।
और इस क्वेश्चन का जो सही ऑप्शन होगा अव्ययी भाव। आइए मिलते हैं अगले क्वेश्चन से। सरासर शब्द में समास है, बताइए। बहुत अच्छा शब्द है ये, सरासर शब्द में समास है, कौन सा हो जाएगा? सभी लोग बताइएगा। चार आपको विकल्प दिए गए हैं, इन विकल्पों में सही का चयन करिएगा। चलिए बताइए। तो आइए मिलते हैं इस क्वेश्चन के सही ऑप्शन से और इस क्वेश्चन का सही ऑप्शन ऑप्शन नंबर सी अव्ययी भाव। आइए मिलते हैं अगले क्वेश्चन से। त्रिवेणी शब्द में कौन सा समास होगा? बताइए सभी लोग। कर्मधारय, बहुव्रीहि, द्विगु या द्वंद्व। बहुत अच्छा शब्द है, सरल शब्द है, आप सभी लोग इसका आंसर बिल्कुल सही बताएंगे। तो बताइए सभी लोग क्या हो जाएगा? और इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी द्विगु समास। आइए मिलते हैं अगले क्वेश्चन से। युद्ध में स्थिर रहने वाला किस समास का विग्रह पद है? बताइए सभी लोग, किस समास का विग्रह पद है? बताइए सभी लोग। तो आइए मिलते हैं क्वेश्चन के सही ऑप्शन से। अलुक तत्पुरुष का विग्रह, अलुक तत्पुरुष का हो जाएगा। आइए मिलते हैं अगले क्वेश्चन से। निम्न में से कौन सा कर्मधारय समास है? नील गगन, त्रिफला, पतझड़, गांव शहर। बताइए भाई इनमें से कौन सा कर्मधारय का एक एग्जाम्पल है? तो इस क्वेश्चन का जो सही ऑप्शन होगा नील गगन। आइए मिलते हैं अगले क्वेश्चन से। देव जो मानव है यह किस समास का उदाहरण है? बताइए भाई किस समास का उदाहरण है? सभी लोग बताया करिएगा। अव्ययीभाव, कर्मधारय, बहुव्रीहि, तत्पुरुष। तो इस क्वेश्चन का सही ऑप्शन होगा आपका कर्मधारय। आइए अगले क्वेश्चन से मिलते हैं। राजपुत्र में कौन सा समास है? बताओ सभी लोग, राजपुत्र में कौन सा समास है? बहुत अच्छा प्रश्न है, ये भी आपके लिए बड़ा महत्वपूर्ण है और आ, सभी लोग इसका आंसर बिल्कुल सही बताएंगे, ऐसा मुझे पूरा भरोसा है। आइए मिलते हैं इसके आंसर से और इसका जो ऑप्शन होगा ऑप्शन नंबर एक तत्पुरुष। बहुत अच्छे क्वेश्चनों की श्रृंखला चल रही है, निरंतर आपके द्वारा प्रयास किया जा रहा है। आप बहुत अच्छे से प्रयास करेंगे और अपने आने वाले एग्जामों में एक अच्छा प्रदर्शन करेंगे। चलिए आज की श्रृंखला में जुड़ने के लिए आप सभी विद्यार्थियों का बहुत बहुत धन्यवाद।